Hello everyone, good morning, how are you all, hoping you all be good. This is Brijesh. स्वागत है आपका अपने चैनल पे बीकेएस अकेडमी पर। तो आज क्लास में बात करने वाले हैं चैप्टर फोर्थ यानी इंडियन Polity M. Laxmikant की बुक से जो हम लोगों ने कवर किया था कोर्स। जैसे हमने तीन चैप्टर ऑलरेडी पढ़ रखा है। पहला चैप्टर हमने पढ़ा था हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, ऐतिहासिक पृष्ठभूमि। दूसरा चैप्टर हमने पढ़ा था मेकिंग ऑफ the constitution यानी संविधान निर्माण, और तीसरा चैप्टर हमने पढ़ा था salient features of Indian constitution यानी संविधान के मुख्य विशेषताएं क्या क्या थी वो हमने पढ़ लिया है। तो उसी से कंटिन्यू करते हुए हम लोग अगला चैप्टर पढ़ेंगे, चैप्टर फोर्थ, जिसका नाम है सोर्सेज ऑफ Indian Constitution यानी संविधान के, भारतीय संविधान के स्रोत कहाँ कहाँ से, किस किस कंट्री से क्या क्या चीज़ें ली गई हैं, उनको हम आज इस वीडियो में देखेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। प्लस हम वो हर क्वेश्चंस को देखने की कोशिश किया जाए कि कैसे कैसे क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं, ठीक है, इस टॉपिक से या इस चैप्टर से, राइट, ओके। इसके साथ ही साथ हमने काफ़ी वीडियो अपलोड कर दिया है इंडियन Polity का, उसको आपको जाके देखिएगा, तीनों बॉडी वीडियो को भी देखिएगा। प्लस इसके अलावा भी काफ़ी चीज़ें मैंने अपलोड कर दी हैं, तो प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट में जा कर के उन वीडियो को देखिए, उनका शॉर्ट नोट्स बनाइए। नोट्स बनाना इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपके प्रीलिम के एग्ज़ाम जब नज़दीक आते हैं तब आपके पास उतना टाइम नहीं बचता कि आप पूरी लंबी बुक को पढ़िए। लक्ष्मीकांत जैसी बुक बहुत मोटी होती है, तो उसको जब तक आप नोट्स नहीं बनाएंगे, समराइज नोट करके, तब तक वो चीज़ें बहुत लंबी लगेंगी, कवर नहीं हो पाएंगी। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि नोट बनाइए, प्लस जब वीडियो देखा करिए तो एक कॉपी पेन लेके बैठिए ताकि आप उसका नोट्स बनाते जाइएगा। ओके, मेंस में भी आपका हेल्प करेगा ये, प्लस प्री में भी हेल्प करेगा। ये हम लोग जो टारगेट लेके चला जा रहा है वो 2023 का टारगेट है, ताकि हम लोग 2023 का एग्ज़ाम आसानी से क्रैक कर सकें। इवन मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ कि कम से कम आपको एक, आ, इसमें Polity में, ज्योग्राफी में, इकोनॉमिक में, यानी जीएस के लगभग लगभग हर पेपर में आपसे गारंटी दे रहा हूँ कि हर पेपर में आप अच्छे क्वेश्चंस गेन करने वाले हैं, अगर आप वीडियो को ढंग से नोट बनाते हैं और देख रहे हैं तो, ठीक है, ओके। तो आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, प्लस बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा सो that मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। प्लस अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिएगा और दूसरों तक शेयर भी कर दीजिएगा अगर वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो, ठीक है। चलते हैं, समझते हैं आज हम लोग चैप्टर नंबर फोर्थ में सोर्सेज of Indian Constitution. तो पहला सोर्स हम लेते हैं यूएसए के, अमेरिका के संविधान से हमने क्या क्या चीज़ें इनपुट की हैं अपने संविधान में, क्या क्या चीज़ें हमने लिया है उसको हम लोग देखते हैं। पहला चीज़ प्रियम्बल, यूएसए से हमने प्रियम्बल को एडॉप्ट किया है, प्रियम्बल को हमने अपने संविधान में इनपुट किया है, राइट। प्रियम्बल को, प्रियम्बल जो कि आपका प्रस्तावना कहलाता है हिंदी में, जिसको नेहरू साहब ने पहली बार संविधान सभा में पेश किया था, जिसको बोला गया था ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, तो वो प्रोसीजर लिया गया था अमेरिका से, इंडिया में पुट किया गया है कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है।
अब आपको याद रखना है कि प्रियम्बल पूरी दुनिया में जो भी संविधान जिस देश में है उस देशों में सबसे पहले अमेरिका ने अपने संविधान में प्रियम्बल को इनपुट किया था। तो हमने क्या किया, अमेरिका से प्रियम्बल ले लिया कि हमारे संविधान में भी प्रियम्बल होना चाहिए। चुराने का मतलब ऐसा नहीं है कि चुराया इन्होंने, इसका मतलब ये है कि ये थॉट्स, ये विचार वहाँ की चीज़ें हमने अपने संविधान में ली, क्योंकि हमको हमारा टारगेट था कि हम एक अच्छा संविधान बनाएं जो सबसे अच्छा हो और बहुत सालों तक अच्छे से चले, इसमें कोई इम्प्रूवमेंट न करना पड़े। तो जितने भी थिंकर्स थे, जितने भी मेकर्स थे, वो लोग कोशिश यही कर रहे थे कि हमारे संविधान को एक अच्छा संविधान बनाया जाए। तो हमने अमेरिका से प्रियम्बल ले लिया, ठीक है। नेक्स्ट चीज़, judicial review, very important point. Judicial review की हिंदी होती है न्यायिक पुनरीक्षण। इसका मतलब संविधान में आ, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट यानी कोर्ट्स को पावर है, कोर्ट्स के पास जुरिस्डिक्शन है कि अपने वो दिए गए डिसीजन को फिर से रिव्यू कर सकता है, राइट, ओके। तो ये भी पावर आपके कहाँ से ले ली गई है, प्रोसीजर कहाँ से लिया गया, यूएसए से, ठीक है। नेक्स्ट, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी, हमने देखा था अभी प्रीवियस वीडियो में कि जुडिशरी क्या है, इंडिपेंडेंट है, इंटीग्रेट भी है, इंडिपेंडेंस भी है। इसका मतलब वो स्वतंत्र है, वो किसी से बायस्ड नहीं है, ना तो लेजिस्लेचर से और ना ही आपके एग्जीक्यूटिव से। तो इसका मतलब ये प्रोसीजर कहाँ से लिया गया, यूएसए से ये भी लिया गया है। Okay, next, fundamental duty, fundamental sorry rights, fundamental rights जो है आर्टिकल 12 से लेके आर्टिकल 35 तक का जो कवर करता है, ये भी प्रोसीजर कहाँ से लिया गया है, आपका यूएसए से लिया है। ये क्वेश्चन सीधे सीधे आपका बनाया गया है। असल में क्वेश्चंस कैसे आते हैं, क्वेश्चंस आपके मैच करने के लिए, यानी यूएसए से क्या लिया गया है यहाँ पे दे देगा, कनाडा से क्या लिया गया है यहाँ दे देगा, फिर जर्मनी से क्या लिया गया यहाँ दे देगा, तो जापान से क्या, ऑस्ट्रेलिया से क्या है, तो आपको मैच करने के लिए दे देगा क्वेश्चन कैसे कैसे मैच करके आपको बनाना होगा। तो आपको देखना फंडामेंटल राइट्स जो है आर्टिकल 12 से 35 तक है, ये प्रोसीजर कहाँ से लिया गया है, अमेरिका के संविधान से लिया गया, ठीक है, okay. Next, office of vice president, vice president की ऑफिस जो है हमारे संविधान में, यानी पहला आपका प्रेसिडेंट है, इसके नीचे जो होता है वाइस प्रेसिडेंट होता है। तो वाइस प्रेसिडेंट की ऑफिस जो आर्टिकल तिरसठ में आता है, ये कहाँ से लिया गया है, अमेरिका के संविधान से लिया गया है, ठीक है, okay. Next, impeachment procedure of president, president के ऊपर जो इम्पीचमेंट लगता है आर्टिकल किसमें, इकसठ में, आर्टिकल इकसठ में इम्पीचमेंट है और आर्टिकल बावन में इसकी ऑफिस की बात की गई, किसकी, प्रेसिडेंट साहब की, ठीक है। तो आर्टिकल इकसठ जो इम्पीचमेंट प्रोसीजर है वो कहाँ से लिया गया है, यूएसए के संविधान से। समझ में आ गया, वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, आपको अमेरिका का संविधान बहुत ध्यान समझना है। इसका मतलब ये होता है कि ये जो प्रोसीजर हम दूसरे देशों से ले रहे हैं वो प्रोसीजर ऑलरेडी उस देश में है। तो जो प्रोसीजर हमारे यहाँ पे कंपेयर करके पढ़ेंगे तो आप देखेंगे जो चीज़ ली गई है तो उसको आप देख लेंगे, तो यानी जो हूबहू वहाँ पे है वही लगभग लगभग यहाँ पे प्रोसीजर होगा, थोड़ा बहुत डिसबैलेंस हो सकता है।
ऑलराइट, समझ में आ गया? ओके, नेक्स्ट चलते हैं अब हम कमांडा, कनाडा से। कनाडा से क्या क्या लिया गया है इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में डाला गया है? तो पहला है federal system with strong centre. हमने कल ही देखा था ये कि हमारा जो फेडरल सिस्टम, फेडरल सिस्टम का मतलब मैं फिर से बता देता हूँ आपको कि एक होगा सेंट्रल की गवर्नमेंट और एक होगी स्टेट की गवर्नमेंट, और दोनों फ्री होंगे कॉन्स्टिट्यूशन यानी कोई भी लॉ बनाने के लिए। ये सिस्टम कहाँ पे है? अमेरिका में है। अमेरिका में हुआ क्या था कि सेंटर और स्टेट अलग-अलग हैं, राज्यों से हमने रेफरेंडम यानी कि अमेरिका ने रेफरेंडम करके समझौता करके उनको यूनाइट किया है। लेकिन हमारे इंडिया में हमने पहले हमारा देश आज़ाद हुआ, उसके बाद हमें अलग से राज्य आज़ाद नहीं हुए हैं, हमने फिर सभी राज्यों को यानी सभी जो प्रांत थे, प्रिंसली स्टेट्स थे, उनको हमने यूनाइट किया। तो हमारे यहाँ फेडरल सिस्टम तो है ही, प्लस लेकिन यूनिटरी बायसनेस भी देखने को मिलती है। फाइनल डिसीजन किसके हाथ में होता है? यूनियन के हाथ में होता है, जैसे इमरजेंसी का प्रोसीजर हो गया एटसेट्रा। इन चीज़ों को हमने कल देखा था। तो ये वाला प्रोसीजर कहाँ से लिया गया है? कनाडा से लिया गया है। समझ में आ गया? Okay. Appointment of governors by centre, very important point, यानी अपॉइंटमेंट जो गवर्नर का होता है कौन कराता है? सेंटर के, सेंटर से होता है। कौन करता है? प्रेसिडेंट साहब करते हैं। राज्यों के जो गवर्नर्स होते हैं उनका अपॉइंटमेंट सेंटर से होता है, यानी उन, उन्हें हम कहते हैं कि सेंटर के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, अपॉइंटमेंट सेंटर के प्रेसिडेंट साहब उनका करते हैं, राइट। ओके, तो ये प्रोसीजर कहाँ से लिया गया है? ये आपका कनाडा से लिया गया है। समझ में आ रहा है? Okay. Advisory jurisdiction of supreme court, supreme court का जो एडवाइजरी पावर होती है एडवाइज लेने की, वो पावर कहाँ से ली गई है? कनाडा से, राइट। ओके, रेसिडरी पावर, अवशिष्ट शक्तियाँ जो हैं to be vested in centre, वो सेंटर में निहित होती हैं, यानी अवशिष्ट शक्तियाँ सेंटर में निहित हैं। इसका मतलब अगर हम लिस्ट को डिवाइड करें कार्य के हिसाब से तो सेंटर लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट। तो कंकरेंट लिस्ट इसका मतलब ऐसी पावर जो अवशिष्ट पावर है जो दोनों में नहीं, ना सेंटर के पास ना स्टेट के पास है, तो उसको हम फाइनली सेंटर को दे देते हैं कि उस पे, उस विषय पे बातचीत कौन करेगा, सेंटर करेगा या लाज वगैरह सेंटर बनाएगा। तो रेसिडरी पावर किसके पास है? सेंटर के पास है, यानी ये भी एक पावर हो गई आपकी यूनिटरी बायसनेस का, राइट। ओके, समझ में आ रहा है ना? ठीक है, तो ये हो गया आपका कनाडा से सारी चीज़ें ली गई हैं, यूएसए से सारी चीज़ें ली गई हैं, तो आपने समझ लिया यूएसए और कनाडा से दोनों पॉइंट हो गया। नेक्स्ट चलते हैं आगे। अब आयरलैंड से क्या क्या लिया गया है? आयरलैंड से, ठीक है, जिसको आप आयरिश भी कहते हैं। ओके, आयरलैंड से लिया गया डीपीएसपी। डीपीएसपी जो फंडामेंटल राइट के बाद हम पढ़ते हैं आर्टिकल 36 से लेके 51 तक, तो इसको आप बोलते हैं डीपीएसपी। तो डीपीएसपी के अंदर directive principles of state policies यानी राज्य के नीति निर्देशक तत्व, ये कहाँ से लिए गए? आयरलैंड से लिए गए। तो आपको याद रखना है, मैच करने के लिए आपको पूछा जाएगा क्वेश्चन, तो आयरलैंड से डीपीएसपी लिया गया है। Next, method of election of president, very important point. जो इलेक्शन होता है जिस मेथड से प्रेसिडेंट का, उस मेथड को लिया गया है कहाँ से? आयरलैंड से। इसका मतलब अगर हम देखें तो प्रेसिडेंट का जो इलेक्शन होता है उसका मेथड क्या है? इनडायरेक्ट इलेक्शन है, ठीक है, इनडायरेक्ट इलेक्शन है। और इसके इलेक्शन का जो प्रोसेस है, वो प्रोसीजर, वो मेथड ब्रिटेन आयरलैंड के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है, राइट। समझ में आ गया। इम्पीचमेंट कहाँ से लिया गया था? यूएसए के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया था, लेकिन जो प्रोसीजर इलेक्शन का है वो लिया गया है आयरलैंड से, राइट। ओके, समझ में आ गया, ठीक है। ये हमने प्रेसिडेंट को जो टॉपिक पढ़ा है तो आपको अगर याद आ रहा है तो आप याद करिएगा कि प्रेसिडेंट का जो इलेक्शन होता है इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है, यानी कि एमपी एमएलए उनको चुनाव देते हैं, वोट देते हैं, राइट, आम आदमी नहीं देता है। इसका मतलब पब्लिक के द्वारा इलेक्शन नहीं होता, डायरेक्ट इलेक्शन नहीं होता है बाय पीपल। ओके, तो ये मेथड आयरलैंड से लिया गया है। Nomination of some members in Rajya Sabha, अब आपको याद रखना है राज्यसभा में, इंडिया की राज्यसभा में यानी कि पार्लियामेंट में लोकसभा हो गई और राज्यसभा हो गई। तो लोकसभा में दो मेंबर होते थे नॉमिनेटेड, जो एंग्लो इंडियंस होते थे, और बारह मेंबर होते थे कहाँ पे? राज्यसभा में, जो नॉमिनेट करता था कौन? प्रेसिडेंट। तो उनका जो नॉमिनेशन का जो प्रोसीजर है कुछ मेंबर, बारह मेंबर का, कौन करता है? प्रेसिडेंट करता है। लेकिन ये प्रोसीजर कहाँ से लिया गया है? आयरलैंड से लिया गया है। समझ में आ गया? क्लियर है? एकदम क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए ये सब चीज़ें, तभी आप मेंस में इसको लिख ले पाएंगे, राइट। ओके, समझ में आ गया, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं हम आगे। साउथ अफ्रीका से क्या लिया गया देखते हैं भाई। Procedures constitutional amendment, very important point. यानी हमने अभी देखा है कि संविधान का जो अमेंडमेंट होता है, संशोधन होता है, उसका प्रोसीजर क्या है, हमने ये देखा है आर्टिकल तीन सौ अड़सठ के थ्रू, आर्टिकल तीन सौ अड़सठ के थ्रू एक प्रोसीजर है जिस प्रोसीजर से जा कर के ही हम संविधान के किसी भी आर्टिकल में चेंज या अमेंड कर सकते हैं उसको। तो ये प्रोसीजर जो कहाँ से लिया गया है? साउथ अफ्रीका से लिया गया है, ठीक है, very important point. Next, election of member of Rajya Sabha. हमने देखा यहाँ पे नॉमिनेशन था आयरलैंड में, नॉमिनेशन जो प्रोसीजर था वो लिया गया है आयरलैंड से राज्यसभा के, लेकिन इलेक्शन जो होता है मेंबर राज्यसभा के इलेक्शन जो होता है वो कहाँ से लिया गया है? वो लिया गया है आपके साउथ अफ्रीका के संविधान से। समझ में आ गया। अब देखिए नॉमिनेटेड मेंबर कितने हो रहे थे? बारह हो रहे थे, मैंने आपको बताया। बाकी जो मेंबर होते हैं, जितने भी मेंबर होते हैं राज्यसभा के, जैसे हमने देखा दो सौ बावन सीटों पर चुनाव होता है राज्यसभा के, राइट। फिलहाल इस बार जो हुआ था वो दो सौ पैंतालीस पे चुनाव हुआ था, तो दो सौ पैंतालीस पे चुनाव हुआ था। तो इन चुनाव, ये चुनाव कैसे होता है? इनडायरेक्ट होता है, हमने देखा था राज्यसभा में बताया था। तो 245 पे जो चुनाव होता है उसका जो प्रोसीजर है, इलेक्शन का प्रोसीजर, वो भी इनडायरेक्ट है, हमने भी देखा ये। तो इनडायरेक्ट तो ये प्रोसीजर जो लिया गया कहाँ से, अफ्रीका के संविधान से लिया गया है। समझ में आ गया दोनों पॉइंट, दोनों पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यानी संविधान का संशोधन और राज्यसभा के जो मेंबर हैं उनका इलेक्शन का जो प्रोसीजर है साउथ अफ्रीका के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया। दोनों पॉइंट क्लियर हो गया, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट हमने ये देखा है कि बहुत सारी चीज़ें ब्रिटेन से हमने लिया है, हमारे संविधान में बहुत सारी चीज़ें ब्रिटेन से ली गई है। क्यों? क्योंकि इंडिया में बहुत सालों तक यानी 200-300 साल तक ब्रिटेन ने हमारे इंडिया पर शासन किया, तो बहुत सारी चीज़ें कानून हमारे इंडिया में हमने ब्रिटेन से ही चीज़ें ले ली। उस समय के हिसाब से हमारे पास रिलेवेंसी वही थी तो हमने उसको ले लिया, राइट। तो ब्रिटेन से क्या लिया हमने, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट हमने कल देखा था, मैंने आपको डिटेल में बताया था पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्या होती है, यानी कि पीएम का जो चुनाव होता है उसी को हम कह सकते हैं पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, इसका हमने डिटेल देखा था। फिर उसके बाद rules of law, rules of law का मतलब मतलब कानून का शासन, इसका मतलब एक संविधान होगा, संविधान के हिसाब से पूरा देश चलेगा, यानी nobody is above law, nobody is above constitution, संविधान से ऊपर कोई भी नहीं है, चाहे जुडिशरी हो गई, एग्जीक्यूटिव हो गई या लेजिस्लेचर हो गया, ये कोई भी संविधान से ऊपर नहीं है। ओके, फिर दूसरा नेक्स्ट है कैबिनेट सिस्टम। कैबिनेट सिस्टम हमने देखा था कि एक होगा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, ठीक है, इसको आप बोलेंगे मंत्रिमंडल। मंत्रिमंडल में से 15 से 16 लोगों को छांट के बनाया जाएगा, किसमें, कैबिनेट बनाएगा, जिसका हेड कौन होगा, पीएम होगा। अब कैबिनेट के अंदर एक और हो सकता है किचन कैबिनेट जो टर्म आ गया था, तो आपका किचन कैबिनेट भी टर्म आया था, तो उससे किचन कैबिनेट में दो चार लोग रहेंगे। यानी अब ये जो कैबिनेट सिस्टम आया है ये वाला, हालांकि संविधान में कहीं कैबिनेट शब्द का वर्णन नहीं है किसी आर्टिकल में, राइट। तो ये डिसाइड कौन करता है, ये डिसाइड करता है आपका पीएम करता है। तो कैबिनेट के मेन मेन जो हेड होते हैं मिनिस्टर्स उसमें होते हैं। तो ये सिस्टम कहाँ से लिया गया, ब्रिटेन से लिया गया है, राइट। इसका मतलब सीधी सीधी बात है कि कैबिनेट सिस्टम ब्रिटेन में भी है, यहाँ पे भी है, rules of Britain law Britain में भी है, parliamentary form of government Britain में भी है, इंडिया में भी है, लेकिन थोड़ी बहुत अलग है उससे, हल्का फुल्का अलग है, हमने प्रीवियस वीडियो में देखा था। Next single citizenship, single citizenship हमने देखा था ब्रिटेन में सिंगल सिटीजनशिप है और इंडिया में भी सिंगल सिटीजनशिप है, लेकिन अगर हम यूएसए की बात करें तो यूएसए में डबल सिटीजनशिप है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे राज्य और सेंटर दोनों अलग-अलग सिस्टम है, वहाँ पे गवर्नमेंट है, तो वहाँ पे दोनों लोगों का सर्टिफिकेट यानी दोनों का सिटीजनशिप रखना पड़ेगा, जो भी वहाँ का सिटीजन होगा, राइट, ओके। लेकिन इंडिया में सिंगल सिटीजनशिप है, तो ये कहाँ से ली गई है? ब्रिटेन से ली गई है। Bicameral legislature, very important point. Bicameral legislature का मतलब हो गया कि जैसे हम पार्लियामेंट की बात करें तो पार्लियामेंट में लोकसभा और राज्यसभा, तो यानी कि एक हाउस के दो सदन, एक लोकसभा और एक राज्यसभा, तो इसी को बोला गया है बाई कैमरलिज्म। तो ये सेंटर में हो गया। और अगर हम स्टेट की बात करें तो राज्यों में भी क्या होता है, लेजिस्लेटिव असेंबली होती है और लेजिस्लेटिव काउंसिल होती है। तो यहाँ पे भी दो हाउस हो गए। कुछ राज्यों में दोनों हाउस होते हैं, कुछ कुछ राज्यों में आपके केवल एक ही हाउस है, लेजिस्लेटिव असेंबली ही है, काउंसिल कहीं पे नहीं होती है, बहुत सारे राज्यों में नहीं है। तो छः राज्यों में दोनों हाउस हैं। आप ये देखेंगे तो ये जो सिस्टम है ये आपका ब्रिटेन से ही लिया गया है, राइट, समझ में आ गया? ओके, तो बाई कैमरल, कैमरल जो लेजिस्लेचर है ये आपका ब्रिटेन से लिया गया है। लॉ मेकिंग प्रोसीजर, कानून बनाने का जो प्रोसीजर है ये भी आपका कहाँ से लिया गया है, ब्रिटेन से ही लिया गया है। इसका मतलब क्या है, लॉ मेकिंग प्रोसीजर का मतलब यानी कि मान लीजिए कोई कानून बनाना हो तो कानून बनाने के लिए जो प्रोसीजर से हम गुजरते हैं, जैसे मान लीजिए पहले बिल आया कहाँ पे, लोकसभा में या राज्यसभा में, तो यहाँ से भी टू थर्ड मेजोरिटी से पास हो गया और राज्यसभा से तो टू थर्ड मेजोरिटी से पास हो गया, दोनों जगह से फाइनल पास हो गया, तो प्रेसिडेंट के पास जाता है, तो प्रेसिडेंट पे साइन कर देगा, एक्सेप्ट दे देगा, ठीक है, उसे एक्सेप्ट कर देगा तो साइन कर देगा और साइन करने के बाद कानून बन जाता है। तो ये जो प्रोसीजर है लॉ बनाने का, कानून, कानून बनाने का, वो कहाँ से लिया गया, ब्रिटेन की कॉन्स्टिट्यूशन से, राइट, क्लियर है? ओके, नेक्स्ट हमारा है पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, पार्लियामेंट प्रिविलेजेस का मतलब होगा ये वो प्रिविलेज होते हैं, वो विशेषाधिकार होते हैं जो पार्लियामेंट के जो एमपीज होते हैं, चाहे लोकसभा के राज्यसभा के, उनको कुछ प्रिविलेज होते हैं, कुछ विशेषाधिकार होते हैं। तो वो विशेषाधिकार कहाँ से लिए गए हैं, ब्रिटेन की पार्लियामेंट से, ब्रिटेन के संविधान से, ठीक है। ओके, समझ में आ गया। हमारे एमपीज के पास कुछ प्रिविलेज मिलते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल संसद में मिनिस्टर से क्वेश्चंस पूछना, जैसे प्राइमर, प्राइवेट मेंबर जो होते हैं वो मिनिस्टर से क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, ठीक है, उनसे उनका जवाब मांग सकते हैं, या बजट पे डिस्कशन के लिए आ, कह सकते हैं, ठीक है, सर्वे के लिए कह सकते हैं। तो इन सब चीज़ों को उनके पास कुछ प्रिविलेजेस होते हैं, राइट। तो पार्लियामेंट्री प्रिविलेज जो प्रोसीजर है वो ब्रिटेन की पार्लियामेंट यानी ब्रिटेन की कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है। नेक्स्ट प्रीरोगेटिव रिट्स, ठीक है, प्रीरोगेटिव रिट्स जो हैं ब्रिटेन से लिए गए हैं। ये क्या होते हैं प्रीरोगेटिव रिट्स? इसका मतलब आपको हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के पास क्या होती है, पावर होती है, यानी सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के पास। जब हमें कोई प्रॉब्लम होती है यानी हमारे फंडामेंटल राइट का वायलेशन होता है तो हम सीधे सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में अप्रोच कर लेते हैं, ठीक है। तो प्रीरोगेटिव रिट्स जो होती हैं ये सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के पास होती हैं कि हम इन पांच पांच तरह की रिट्स होती हैं, इन पांचों के प्रति यानी पांचों को लेकर के हम सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में जा सकते हैं। आर्टिकल 32 के थ्रू हम रेमेडीज हमारे पास है फंडामेंटल राइट को बचाने की, और आर्टिकल 226 के अकॉर्डिंग हम जा सकते हैं सीधे लेकर के हाई कोर्ट में, यानी अपने फंडामेंटल राइट को बचाने के लिए हमें रिट्स कुछ मिलते हैं, राइट। ओके, समझ में आ गया? तो ये है प्रीरोगेटिव रिट्स कहाँ से दिए गए हैं? ब्रिटेन की पार्लियामेंट से यानी ब्रिटेन के कॉन्स्टिट्यूशन से लिए गए हैं। समझ में आ गया? ओके, हर चीज़ क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए, वरना आपका मेंस में अगर आ गया तो आपका आ, एक अंडरस्टैंडिंग जो होगी वो कमज़ोर रहेगी, तो मेंस में लिखने में दिक्कत होगी। तो आपको समझ के पढ़ना है चीज़ों को, ठीक है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट पे। अगला हमारा है फ्रॉम रसिया, यानी यूएसए या रसिया, यूएसएसआर या रसिया, यहाँ से क्या क्या चीज़ें हमारे संविधान में इनपुट की गई हैं। सबसे पहला पॉइंट इंपॉर्टेंट है आपका फंडामेंटल ड्यूटी। आर्टिकल आपका इक्यावन ए, इक्यावन ए आपका जो पार्ट फोर्थ ए आता है उसमें हम देखेंगे तो फंडामेंटल ड्यूटीज़ दी गई हैं, जो कितनी है, 11 है। 11 फंडामेंटल हमारी ड्यूटी है, ठीक है। इसको बाद में ऐड किया गया था, शुरुआत में संविधान को अडॉप्ट जब हमने किया था तब हमारे संविधान में फंडामेंटल ड्यूटीज़ नहीं थी, इनको बाद में अडॉप्ट हमने किया है। तो फंडामेंटल ड्यूटी जो प्रोसीजर है कहाँ से लिया गया है, यूएस, यूएसएसआर से या रसिया से लिया गया है, right. Ideas of justice in preamble, preamble में यानी संविधान हम प्रियम्बल पढ़ेंगे तो देखेंगे उसमें क्या क्या चीज़ें दी गई हैं। तो तीन तरह की जस्टिस दी गई हमारे प्रियम्बल में, कौन जस्टिस, सोशल जस्टिस, ठीक है, economic justice and political justice. तीन तरह की जस्टिस है हमारे प्रियम्बल में है। तीनों जस्टिस को कहाँ से लिया गया है, रसिया के संविधान से लिया गया, रूस के संविधान से लिया गया है। ओके, ठीक है, दोनों पॉइंट समझ में आ गया। फंडामेंटल ड्यूटीज और आइडिया जस्टिस का है वो आइडियाज़ सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल तीनों आइडियाज़ लिए गए हैं कहाँ से, यूएसएसआर से। ओके, नेक्स्ट चलते हैं ऑस्ट्रेलिया से। ऑस्ट्रेलिया से क्या क्या लिया गया है, Joint sitting of both houses of the parliament, यानी लोकसभा राज्यसभा को ज्वाइंट सिटिंग कौन बुलाता है, प्रेसिडेंट साहब बुलाते हैं, ठीक है, ये आपको पता है। तो ज्वाइंट सिटिंग लोकसभा राज्यसभा, लोकसभा और राज्यसभा का जब कोई डिस्प्यूट होता है या किसी बिल पे कोई डिस्प्यूट है तो उस टाइम पे प्रेसिडेंट साहब दोनों को समन देकर के बुलाते हैं ज्वाइंट सिटिंग के लिए। तो ये जो प्रोसीजर है बुलाना ज्वाइंट सिटिंग का, कहाँ से, ऑस्ट्रेलिया से लिया गया। इसका मतलब ऑस्ट्रेलिया में भी हाउस में भी ये सिस्टम होता होगा, आप गेस करके सोच सकते हैं। Okay, language of preamble, preamble की जो भाषा है, ठीक है, वो भाषा कहाँ से ली गई, ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। समझ में आ गया। तो प्रियम्बल की भाषा ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। Okay, freedom of trade, commerce and intercourse, concurrent list, concurrent list और फ्रीडम ऑफ ट्रेड, ये सारे चीज़ें कहाँ से ली गई हैं, ऑस्ट्रेलिया से। इसका मतलब राज्यों के, राज्यों से राज्य के बीच का जो ट्रेड होता है, ट्रेड एंड कॉमर्स होता है, उसका वो कंकरेंट लिस्ट, कंकरेंट लिस्ट क्या होता है, मैंने बताया था आपको कि सभी विषयों को तीन भागों में बांटा गया है, सेंटर लिस्ट में, ठीक है, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट।
राज्य केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। तो समवर्ती सूची कहाँ से ली गई है? ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। तो ये तीन पॉइंट आपको याद रखना है कि freedom of trade, concurrent list और जॉइंट सिटिंग, ये तीनों चीज़ें आपकी ऑस्ट्रेलिया से संविधान से लिए गए हैं हमारे संविधान में। ओके, नेक्स्ट आते हैं जापान पे। जापान से क्या लिया गया है? Established by law, very important point, procedure established by law, ये चीज़ें ली गई हैं जापान से। अब इसका मतलब क्या होता है ये समझिए, दिया गया पढ़िए। No person shall be deprived of his life, very important point, कोई भी व्यक्ति का जीवन छीना नहीं जाएगा, यानी सबको जीवन जीने का अधिकार है, या आर पर्सनल लिबर्टी, या उसकी जो खुद की लिबर्टी है, स्वतंत्रता है, उसको छीना नहीं जाएगा। स्वतंत्रता का मतलब कैसा? खाने का, पीने का, नहाने का, सोने का, जगने का, बैठने का, ये सारी स्वतंत्रता जो है, यानी आर्टिकल 21 में जो राइट टू लाइफ है इसको कोई छीन नहीं सकता, राइट। तो ये जो प्रोसीजर कहाँ से लिया गया है, इसको बोला इस्टेब्लिश्ड बाय लॉ, इसको बोल दिया गया इस्टेब्लिश्ड बाय लॉ, ये जापान से लिया गया है। समझ में आ गया? ठीक है, ओके। इसका मतलब कि आपको जो राइट टू लाइफ है या कुछ ऐसे प्रोसीजर जो नेचुरल राइट्स हैं उसको कोई छीन नहीं सकता, या कुछ ऐसे कानून जो बन गए होंगे तो कानून के हिसाब से हम छीन सकते हैं, लेकिन और सारी चीज़ों को छीन नहीं सकते हैं। तो ये वाला प्रोसीजर आपको लिया गया कहाँ से? जापान से। अब एक शब्द और है आपका, एक हो गया आपका established by law, procedure established by law, दूसरा है ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ। अब देखिए ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ क्या है और establish procedure establish by law क्या, दोनों में डिफरेंस क्या है। देखिए यहाँ बात कर आर्टिकल फंडामेंटल राइट की बात कर रहा हूँ 21 की, यहाँ पे due process of law is a doctrine, एक ऐसा सिद्धांत है दैट नॉट ओनली चेक्स, जो न केवल रोकता है, if there is a law to deprive the life and personal liberty, यानी अगर कोई भी किसी व्यक्ति की पर्सनल लिबर्टी और उसके जीवन को नष्ट करने के लिए, ख़त्म करने के लिए कोई लॉ बनाया जाता है तो उसको केवल रोकता नहीं है, बल्कि a person but also ensures that the law is made for fair and just. इसका मतलब कहता है कि केवल ये रोकेगा नहीं बल्कि ये भी निश्चय करेगा कि कोई जो कानून बन रहा है वो न्यायपूर्ण हो, ठीक है, और फेयर हो, राइट। तो ये हो गया ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ। समझ में आ गया? ड्यू प्रोसेस का मतलब कानून बनेगा तो ये भी रोकेगा भी अगर किसी की लिबर्टी छीनी जा रही है तो, और अगर कानून बनेगा तो बल्कि उसको फेयर और जस्ट दिलाने के लिए बनाया जाएगा कोई कानून, न कि उसको इनजस्ट के लिए, राइट। समझ में आ गया? ठीक है, तो ये सारी चीज़ें कहाँ से ली गई हैं? जापान से दी गई हैं, तो आपने देख लिया। ओके, नेक्स्ट चलते हैं आगे।
अगला है Weimar constitution of Germany. Germany के संविधान को हम वैमर कहते हैं। वैमर कॉन्स्टिट्यूशन कभी कभी पूछ लेता है वनडे वाले में, तो क्वेश्चन यहाँ से पूछे जा सकते हैं। तो वैमर कॉन्स्टिट्यूशन आपका जर्मनी से क्या लिया गया है? Suspension of fundamental right during emergency. Very important point कि इमरजेंसी के टाइम पे सस्पेंड हो जाता है आपका fundamental right. Right to life को छोड़ करके लगभग लगभग आपके सारे फंडामेंटल राइट ख़त्म हो जाते हैं। कब? जब इमरजेंसी लगती है, चाहे इमरजेंसी नेशनल इमरजेंसी हो या फाइनेंशियल इमरजेंसी हो, राइट, या कभी कभार प्रेसिडेंशियल रूल भी हो, तो उस टाइम पे किसी भी इमरजेंसी में आपके संविधान फंडामेंटल राइट जो आपको दिए गए हैं उनका सस्पेंशन हो जाता है। तो ये वाला सिस्टम कहाँ से लिया गया है? जर्मनी से लिया गया है, राइट। इसका मतलब आपने देखा था जब जर्मनी में हिटलर था, हिटलर, तो उस टाइम पे आपने देखा था कि वहाँ के फंडामेंटल राइट हटाए गए थे। तो ठीक उसी तरह से हमने कहा कि यहाँ पर भी इंडिया में जो फंडामेंटल राइट है वो मैक्सिमम फंडामेंटल राइट ख़त्म कर दिए जाते हैं इमरजेंसी की सिचुएशन में, ठीक है। ओके, समझ में आ गया। नेक्स्ट चलते हैं, फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि फ्रांस के संविधान से क्या लिया गया हमारे संविधान में, इनपुट किया गया republic, republic and the ideas of liberty, equality, fraternity in preamble. Very important point. Preamble में ये चारों जो शब्द हैं ना, ये फ्रांस से इसमें लाके जोड़े गए हैं, यानी कि ऐड किए गए हैं। क्या क्या? रिपब्लिक शब्द, इसको आप गणतंत्र कहते हैं, इसका हमने पढ़ लिया, देखा हमने। लिबर्टी, लिबर्टी का मतलब आज़ादी, इक्वलिटी का मतलब बराबरी, ठीक है, समानता, फ्रेटर्निटी का मतलब भाईचारा। तो liberty, equality and fraternity preamble के जो तीनों शब्द हैं इनको हमने कहाँ से लिया है? फ्रांस के संविधान से लिया है, राइट, ये तीनों चारों शब्दों को, ठीक है, समझ में आ गया, ठीक है, ये समझ में आ गया। तो इतनी चीज़ें हैं जो हमारे संविधान में अलग-अलग राज्यों से, अलग-अलग कंट्रीज से ली गई हैं, जो हमारे संविधान में डायरेक्टली पुट की गई हैं, ठीक है। हमने देखा कि ये सब चीज़ें हमारे संविधान में काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी रिलेवेंट है, तो हमने उसको पुट कर दिया गया। अब ये भी चीज़ें नहीं है कि संविधान में जो चीज़ पुट कर दी गई हैं वो कभी बदल नहीं सकती। अगर वो हमारे समय के हिसाब से रिलेवेंस नहीं है उसका, तो उसको हम अमेंड भी कर सकते हैं, ठीक है, ये भी चीज़ें हैं। तो संविधान के किसी भी पार्ट में, किसी भी चीज़ में पार्लियामेंट के थ्रू जा करके हम अमेंडमेंट कर सकते हैं। केवल पार्लियामेंट के पास पावर है कि संविधान के किसी भी भाग में अमेंड कर सकता है, ठीक है। हालांकि इस पर काफ़ी डिस्प्यूट भी होता है कि कुछ बेसिक स्ट्रक्चर्स हैं उसको हम चेंज नहीं कर सकते, अमेंड नहीं कर सकते हैं, ठीक है। ओके, समझ में आ गया। अब थोड़ा सा हम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से समझ लेते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट रहा है। तो Supreme Court is the Indian political system, ये इसको that is constitution कहा गया है, ठीक है, ये तो आपको पता ही है। दूसरा इमरजेंसी जो प्रोविजन है हमने भी देखा ऊपर, वैमर कॉन्स्टिट्यूशन कहा गया, जर्मनी से लिया गया है, ठीक है, ये वाला प्रोसीजर।
A provision that has made for the governor to reserve the bill for the consideration of president. यानी ये कनाडा का जो कनाडा के संविधान से लिया गया है कि गवर्नर जब लगता है, गवर्नर को फील होता है कि ये जो बिल आया है स्टेट लेजिस्लेचर से, ये बिल लगता है कि मेरे इम्पोर्टेंस का नहीं है, ये नेशनल इम्पोर्टेंस का है, तब वो उस बिल को रिजर्व कर लेते हैं कि ये बिल अब किसके पास जाएगा, प्रेसिडेंट के पास जाएगा, तो प्रेसिडेंट उस पर कंसिडर करेगा कि क्या करना चाहिए, राइट। तो ये जो पावर है, ये जो प्रोसीजर है, ये कहाँ से लिया गया है, कनाडा के संविधान से लिया गया है। ये आपको याद रखना है, क्वेश्चन यहाँ से आया हुआ है, ठीक है। ओके, समझ में आ गया, ठीक है। अगला हमने देखा था वर्ल्ड का फर्स्ट रिटन कॉन्स्टिट्यूशन जो था वो इंडिया, अमेर, ब्रिटेन का था, सॉरी यूएसए का था। और हमने ये भी देखा था जो आपका प्रियम्बल है, पहली बार दुनिया ने अमेरिका के संविधान ने उसको इनपुट किया था अपने संविधान में, ठीक है। ओके, समझ में आ गया, ठीक है। तो इतनी सारी चीज़ें हमारे संविधान में अलग-अलग राज्यों से, अलग कंट्रीज से ली गई हैं। आपने देख लिया फ्रांस से लिया गया है, जर्मनी से, ठीक है, इधर हमने देखा था जापान से, फिर उसके बाद हमने ऑस्ट्रेलिया से देखा था, यूएसएसआर यानी रसिया से देखा था, फिर इसके बाद हमने देखा था आगे ब्रिटेन से बहुत सारी चीज़ें ली गई, अफ्रीका से ली गई हैं, आयरलैंड से ली गई हैं, ठीक है। इसके बाद फिर हमने देखा था कनाडा से और यूएसए से। तो इन सारे कंट्री से कुछ सोर्स हमारे संविधान में लिए गए हैं। अब मेरे ख्याल से टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से एक से दो क्वेश्चन हमेशा बनाए जाते हैं और बनाए भी जाएंगे। प्लस आपको इन हर वर्ड्स को जो जो चीज़ें ली गई हैं इन वर्ड को डिटेल में जाके देखना है, ठीक है। मेरे ख्याल से अब जो वर्ड लिए गए हैं आपको समझ में आ रहा होगा धीरे धीरे, ठीक है। ओके, तो आज क्लास में इतना ही। अब हम कल अगले क्लास में मिलेंगे प्रियम्बल को लेकर के। अब हम लोग प्रियम्बल को पढ़ा जाएगा, प्रियम्बल में जितने वर्ड्स लेके आए हैं उन हम वर्ड्स को डिटेल करके पढ़ा जाएगा। फिर उसके बाद हम सीधे सीधे चले आएंगे पार्ट फर्स्ट में, ठीक है। Part first, second, third, fourth और फिफ्थ से हमने ऑलरेडी पढ़ रखा है, तो उनको हम लोग अलग से देखा जाएगा, पढ़ा जाएगा, ठीक है। दो तीन वीडियो में पूरा Polity आपकी कवर हो जाएगी। अब बाकी सारी चीज़ें हमने कवर कर लिया। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि दिसंबर के लास्ट तक आपका ज्योग्राफी भी और Polity भी कवर हो जाए, ताकि जनवरी से आपका मैं शुरू कर दूँ इकोनॉमिक और फिर फरवरी से आपका करंट अफेयर्स शुरू हो जाए सारा डिटेल में, ठीक है। ओके, तो चलिए चलते हैं, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए thank you so much, God bless you all, see you soon, keep watching.